गज़ल रचनाकार हैं firaq gorakhpuri जी। और जैसा कि पिछले भाग में हमने firaq gorakhpuri जी का जीवन परिचय पढ़ा और साथ ही इस पाठ्यक्रम में जोड़ेगी उनकी द्वारा रचित रुबाइयाँ, उसको पढ़ा और समझा अर्थ सहित। आगे बढ़ते हुए इसी पाठ्यक्रम में जोड़ा गया गज़ल जो है उसको हम पढ़ेंगे और साथ ही साथ उनको उनके अर्थ के साथ समझने का प्रयास करेंगे। और जैसा कि हमें जीवन परिचय में ये पता चला कि जो रचनाकार हैं उनका रचना का जो विषय है वो क्या है और किस तरीके से वो उर्दू साहित्य में एक बड़े साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन उन्होंने पुरानी रिवायतों को तोड़ते हुए हिंदी भाषा और उर्दू भाषा के मिले जुले रूप को लेकर यहाँ पर अपनी रचना के माध्यम से साथ ही एक नया विषय वो लेकर हमारे सामने पेश हुए हैं। जहाँ हमें गज़लें जो हैं सिर्फ रूमानियत की वजह से जानी जाती थी या हमें याद आती थी, वहीं ये पुरानी रिवायत तोड़ने के बाद गज़ल जो है वो और साथ ही उर्दू भाषा में रचित जो साहित्य है वो हमें अन्य नए विषयों के साथ देखने को भी मिलने लगी और उन्हीं नए विषयों के साथ यहाँ पर हमें ये सारी गज़लें देखने को मिलेंगी। पढ़ते हैं गज़ल को और उनको उनके अर्थ के साथ समझते हैं। नौरस गुंचे पंखड़ियों की नाजुक गिरहें खोले हैं, या उड़ जाने को रंगो बू गुलशन में पर तोले हैं। नौरस, नौ का मतलब वैसे तो नौ होता है, लेकिन यहाँ पर संख्यावाची अर्थ न लेकर यहाँ पर नौ का अर्थ जो है नए से लिया जाएगा, यानी नौ का मतलब नया, रस यानी रस, यानी वह वस्तु जो आनंद दे। गुंचे मतलब फूल, पंखुड़ियाँ मतलब पंखुड़ियाँ, नाजुक मतलब नर्म, गिरह मतलब गांठ, रंगों यानी रंग, बू मतलब खुशबू, गुलशन यानी बगीचा, पर तोले, पर मतलब पंख। अब पर तोले का अर्थ यहाँ पर यह होता है उड़ान भरने से पहले की जो स्थिति होती है पक्षी की, उसके लिए पर तोलना कहते हैं। तो इस गज़ल से हमें ये अर्थ देखने को मिलता है कि नए रस से भरे जो फूलों की पंखुड़ियां हैं वो अपनी नाजुक गिरहों को, अपनी नर्म गांठों को खोल रही हैं। सभी ने देखा है फूल खिलने से पहले किस स्थिति में होता है, वो उसकी सारी पंखुड़ियां जो हैं एक के ऊपर एक जो है किस तरीके से सिमटी हुई होती हैं, धीरे धीरे करके वो खिलती हैं और एक फूल का रूप लेती हैं। तो उन कलियों का एक साथ एकजुट होकर सिकुड़ कर रहना जो कली की संज्ञा देता है उनको, वो कली के रूप में होती हैं और बाद में प्रकृति के प्रभाव से वो खिलकर फूल बन जाती हैं। उसी कली का होना और फूल का रूप अभी धारण ना किया होना ही जो है उसकी नाजुक गिरहें हैं, यानी नर्म गांठें। नर्म गांठें, एक गांठ होती है जो सख्त होती है जिसे खोला नहीं जा सकता, और ये गांठ यहाँ पर फूल के लिए, उसकी कली के लिए लिया गया है जो कि नाजुक है, जिसे आसानी से कोई भी खोल सकता है। तो नए रस से जो फूल की पंखुड़ियाँ हैं, नए रस से भरी जो फूल की पंखुड़ियाँ हैं, वो नाजुक गिरहों को अब खोल रही है, यानी फूल बनने को तैयार है, या उड़ जाने को रंगों बू गुलशन में परतोले हैं, या फिर वो पंखुड़ियाँ जो हैं स्वयं को उन गांठों से इसलिए खोलने का प्रयास कर रही है क्योंकि वो अपने रंग और खुशबू को साथ लेकर इस गुलशन में, बगीचे में उड़ जाने के लिए एकदम तैयार है, उस पक्षी की तरह जो पंख पसारे तैयार खड़ा है आसमान में उड़ान भरने को। तो ये गज़ल हमें एक प्रकृति का जो दृश्य है वो दिखा रहा है, जहाँ पर एक कली जो है वो खुलने को तैयार है, फूल का रूप धारण करने को तैयार है, और ऐसा लग रहा है कि वो अपनी नाजुक गिरहों को खोलकर अपने रंग और खुशबू के साथ इस बगीचे में उड़ जाना चाहती है, उस पक्षी की तरह जो पंख पसारे खड़ा हो आसमान में उड़ान भरने के लिए। तारे आंखें झपकावे हैं, जर्रा जर्रा सोए हैं, तुम भी सुनो हो यारों, शब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। तारे आंखें झपकावे हैं, झपकाना मतलब बार बार आंखों को खोलना बंद करना, झपकाना, झपकाने की प्रक्रिया कहलाती है। जर्रा जर्रा यानी कण कण सोए है, तुम भी सुनो हो यारों, शब यानी रात, सन्नाटा यानी शांति। अब यहाँ पर रचनाकार कह रहे हैं कि तारे जो हैं वो आंखें झपकाते हुए महसूस हो रहे हैं। आप सभी ने आसमान में जब बड़े ही ध्यान से तारों को कभी देखा होगा तो वो टिमटिमाते हुए से नजर आते हैं। तो उसी टिमटिमाने को कवि ने अपनी काल्पनिकता से जोड़कर उसमें मानवीकरण कर दिया और दिखाया है जैसे किसी व्यक्ति की आंखें झपकती हैं सोने के लिए, वैसे ही तारे जो हैं यहाँ पर टिमटिमा रहे हैं और ऐसा लग रहा है जैसे वो अपनी आंखें झपका रहे हैं और सोने को तैयार हैं। और तारों के सोने का मतलब क्या होता है? तारे अगर सो जाएं मतलब वो सुबह होने का संदेश दे रहे हैं, क्योंकि सुबह होने पे तारे छुप जाते हैं और रात के अंधेरे में वही तारे टिमटिमा कर जो है अपने उजाले से आसमान को सराबोर कर देते हैं। तो तारे आंखें झपकावे हैं, जर्रा जर्रा सोए हैं, कण कण जो है वो सो रहा है और इसी वजह से तारे भी जो है अपनी आंखें झपकाता हुआ महसूस हो रहा है। तुम भी सुनो यारों, शब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। अब ऐसा लग रहा है जैसे इस रात का जो सन्नाटा है वो कुछ बोलने को ललायित हो रहा है, कुछ बोलता हुआ सा नजर आ रहा है। अब देखिए रात के अंधेरे में जो सन्नाटा है, सन्नाटा यानी शांति का होना और कुछ बोलना, दोनों विरोधाभासी चीजें दिख रही हैं हमें यहाँ पर। तो यहाँ पर काल्पनिकता से यहाँ पर देखिए कवि ने विरोधाभास भी दिखाया है और साथ ही मानवीकरण अलंकार दिखाया है तारों के आंखें झपकाने से और शब के सन्नाटे में कुछ बोलने की प्रक्रिया को दिखाते हुए यहाँ पर विरोधाभास दिखाया है। तो कवि कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि तारे भी जो हैं आंखें झपका रहे हैं क्योंकि जर्रा जर्रा सोता हुआ महसूस हो रहा है, कण कण सोया हुआ है। तुम भी सुनो यारो, ऐसा लगता है ये शब्द जो है ये भी सन्नाटे में कुछ बोलता हुआ सा नजर आ रहा है। हम हो या किस्मत हो हमारी, दोनों को एक ही काम मिला। किस्मत हमको रोले हुए हैं, हम किस्मत को रोले हैं। हम हो, हम यानी हम सभी को यहाँ पर इंगित यानी इशारा करते हुए कवि कहते हैं कि चाहे हम सब हों या फिर हमारी किस्मत हो, दोनों को एक ही काम मिला है। क्या है वो काम? किस्मत या तो हमको रोती है या फिर हम किस्मत को रो लेते हैं। अब इसमें निहित जो संदेश है वो क्या है कि कवि कहना चाहते हैं कि कई बार आपने लोगों को देखा होगा कि अपनी एक सफलता से इतना वो निराश हो जाते हैं कि अपनी किस्मत को लेकर रोते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि किस्मत आपसे और भी मेहनत की मांग कर रही होती है, लेकिन आप अपनी मेहनत को जब रोक देते हैं तो उस रोक की वजह से आपकी किस्मत रो रही होती है आप पर। तो कवि यहाँ पे संदेश दे रहे हैं और बहुत अच्छा संदेश दे रहे हैं कि हमें मेहनत करने से कभी रुकना नहीं चाहिए, असफलता आना हमारे मार्ग की रुकावट नहीं बनना चाहिए। इसलिए वो कह रहे हैं कि किस्मत हमको रोले हुए हैं और हम किस्मत को रोले हैं। या तो हमारी किस्मत हम हमको लेकर रोती है या तो हम अपनी किस्मत को लेकर रोते हैं। तो हमारी किस्मत को और हमको दोनों को एक ही काम मिला है इस जीवन में कि हम दोनों एक दूसरे को लेकर सिर्फ रोते ही रहते हैं। जो मुझको बदनाम करे हैं, काश वे इतना सोच सकें, मेरा पर्दा खोले हैं या अपना पर्दा खोले हैं। कवि कह रहे हैं कि जो लोग मुझको बदनाम करने का प्रयास करते रहते हैं, काश कभी वो ये भी फुर्सत में बैठ के सोच लें कि वो ये करने से क्या मेरा पर्दा खोले हैं, यानी मेरे व्यक्तित्व को लोगों के सामने उद्घाटित कर रहे हैं, पेश कर रहे हैं। पर्दा खोलने का मतलब पेश करना, सामने लाना चीज़ों को। तो यहाँ पर जब कवि कह रहे हैं कि मुझको बदनाम करने का जो प्रयास किया जा रहा है, वो लोग, वो व्यक्ति जो है मेरा पर्दा खोल रहे हैं या अपना पर्दा खोल रहे हैं, कभी ये भी शांत दिमाग से सोचने की कोशिश करें। अब मेरा पर्दा खोलना या अपना पर्दा खोलने से क्या अभिप्राय है?
जब कोई व्यक्ति आपको नकारात्मक रूप में आपके व्यक्तित्व को पेश करने का प्रयास करता है गलत अफवाहों के साथ, तो वो हमको बदनाम नहीं कर रहा होता है, बल्कि अपने व्यक्तित्व के एक नकारात्मक पक्ष को उजागर कर रहा होता है कि वो किसी भी व्यक्ति के व्यवहार को कितनी निंदात्मक रूप से, बुराइयों के साथ नकारात्मक रूप में पेश करने का, पेश करने की क्षमता रखता है। तो कवि बहुत बड़ा संदेश दे रहे हैं कि हमें किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उसकी निंदा करने से किसी भी व्यक्ति के नकारात्मक पक्ष को पेश करना, निंदा करना, ये उसको नहीं बल्कि हम ही को बुरा दिखाता है। तो इसलिए ये एक आप देखेंगे गज़ल के माध्यम से यहाँ पर सिर्फ स्नेह, प्यार, आशिकी को लेकर ही चीज़ें नहीं देखने को मिल रही हैं, हमें समाज के बड़े-बड़े चेहरे देखने को मिल रहे हैं, संदेश देखने को मिल रहे हैं। और आपने पहले में तो देखा ही होगा कि यहाँ पे प्रकृति का वर्णन मिल रहा है। पहले और दूसरे में प्रकृति का वर्णन है, तीसरे और चौथे में हमें बहुत ही अच्छा और बड़ा सामाजिक संदेश देते हुए कवि दिख रहे हैं। एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। नौरस गुंचे पंखुड़ियों की नाजुक गिरहें खोले हैं। नौरसों नए रस से भरे हुए जो फूल की पंखुड़ियां हैं वो अपनी नाजुक गिरहों को, अपनी नर्म गांठों को खोल रहा है। ऐसा लग रहा है कि वो अपने रंग और खुशबू के साथ इस बगीचे में उड़ जाने को तैयार है। उस तरह, उसी तरीके से जिस तरीके से पंख पसारे एक पक्षी आसमान में उड़ जाने को तैयार है। तारे आंखें झपकावे हैं, जर्रा जर्रा सोए हैं। तारे जो हैं आंखें झपकाते हुए महसूस हो रहे हैं और जर्रा जोर जर्रा जो है, कण कण जो है वो सोता हुआ महसूस हो रहा है। तुम भी सुनो यारो, ये शब्द जो है इसका सन्नाटा भी जैसे लगता है कुछ बोलने को तैयार है। हम हो या हमारी किस्मत हो, हम हमारी दोनों को ही एक ही काम मिला। हम हो या किस्मत हो हमारी, दोनों को एक ही काम मिला। किस्मत हमको रो लेती है और हम किस्मत को रो लेते हैं। और यहाँ पर बहुत ही सरल भाषा में एक गहरा संदेश कवि ने दिया है कि मेहनत को रोक देना, प्रयासों को रोक देना जो है वो किस्मत को वजह देती है हम पर रोने की। हम तो रोते ही रहते हैं किस्मत को लेकर, लेकिन किस्मत को वजह रोने की हम अपने प्रयासों को रोक कर देते हैं। जो मुझको बदनाम करे हैं, काश वे इतना सोच सकें, मेरा पर्दा खोले हैं या अपना पर्दा खोले हैं। जो मुझको बदनाम करते हैं, मेरे नकारात्मक व्यवहार को और व्यक्तित्व को लोगों के सामने पेश करने की क्षमता रखते हैं, उनको एक बार ये भी सोचना चाहिए कि क्या वो इस व्यवहार से वो मेरा पर्दा खोल रहे हैं या स्वयं का पर्दा खोल रहे हैं। यानी अपने व्यक्तित्व के नकारात्मक पक्ष को वो स्वयं को पेश कर रहे हैं और अपने व्यक्तित्व में एक निंदात्मक पक्ष को और भी जोड़ रहे हैं किसी व्यक्ति की निंदा करके। इसलिए यहाँ पर कवि कहते हैं कि क्या ऐसा करने से वो मेरा पर्दा खोल रहे हैं या अपना पर्दा खोल रहे हैं।